सभी विद्यार्थियों का SV children academy Rawla Mandi के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर स्वागत है। अध्याय कक्षा बारह, विषय भूगोल और अध्याय चल रहा है सोलह नंबर, जिसमें हम बात, बात कर रहे हैं जैविक और अजैविक संसाधनों की। तो इसमें हम सबसे पहले हमने टॉपिक पढ़ा है पशु संसाधन, और पशु संसाधन की बात करें तो प्रमुख पालतू पशुओं की बात करें, प्रमुख पालतू पशु यहाँ से बात करते हैं। हम पीछे कुछ बातें पढ़ चुके हैं, कहाँ कहाँ पे पालतू पशु पाए जाते हैं, कौन कौन से पशु पाए जाते हैं, किस क्षेत्र में, हिमालय क्षेत्र में, पूर्वी क्षेत्र में, पश्चिमी क्षेत्र में, ठीक है। तो एक संसाधन बहुत बड़ा मूल्य योगदान होता है मनुष्य के जीवन में पशु संसाधन का। तो स्टार्ट करते हैं। किसी समय पशु संपदा में समृद्ध भारत में कई कारणों से यहाँ पालतू संख्या <clears throat> पालतू पशुओं की संख्या वो घट रही है। 2007 में बावन पॉइंट सतानवे कुल पशु संख्या करोड़ थी, यानी बावन पॉइंट सतानवे करोड़ थी, और अब घटकर इक्यावन पॉइंट इक्कीस करोड़ हो गई है। सबसे पहले देखें गाय बैल, गाय और बैल। मानव आदिकाल से गाय बैल पालन करता आ रहा है। बैल तो जानते हो आप। भारत में गाय और बैल को समाज जीवन और धार्मिक कार्यों में महत्वपूर्ण स्थान प्राप्त होने का कारण इनकी कृषि और मानव के लिए उपयोगिता, यानी गाय तो सबसे पहले पूजनीय होती थी शुरुआत वैदिक काल में भी। वैज्ञानिक अनुसंधान से यह प्रमाणित हो चुका है कि भारतीय नस्ल की गायों का दूध सर्वश्रेष्ठ व ए टू वर्ग का है, यानी कहने का मतलब सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। भारत का विश्व में गाय पेल बाय और बैल पालन में ब्राजील के बाद द्वितीय स्थान, यानी पूरे विश्व में सबसे ज़्यादा जो पशु है ना, या किसी भी मामले में देख लो अब ब्राजील है सबसे ज़्यादा, उसके बाद में भारत का स्थान आता है। इनकी संख्या लगभग 19.09 करोड़ है, यानी भारत में गाय बैल कितने 19.09 करोड़, जो विश्व की कुल जनसंख्या का 12.7 प्रतिशत है। यहाँ सर्वत्र गाय व बैल पाले जाते हैं, जिनकी कई नस्लें हैं। विविध और उत्तम स्वास्थ्य पदार्थों की प्राप्ति पौष्टिक व कम वसायुक्त होने से गाय का दूध स्वास्थ्य के लिए अमृत तुल्य पे होता है। इंपॉर्टेंट होता है ना। और आपको पता है अपने क्षेत्र में राठी गायें पाई जाती है। कौन सी? राठी। वैसे तो बहुत होती है हमारे जो राठी है, ये ध्यान रखना, ये जो गायें अमेरिकन, थार पारकर, सांचोरी, नागौरी, जैसे नागौरी बैल होते हैं ना, जैसलमेरी, इधर हरियाणवी, मालवी, अलग अलग होती है। लेकिन हमारे इस क्षेत्र में ध्यान रखना कौन सी है, राठी गायें हैं हमारे। और या कोई लोग पालते हैं तो अमेरिकन पालते हैं। भैंसें गाय की तुलना में, और हमारे राजस्थान में बात करें तो सबसे ज़्यादा जो गाय होती है वो उदयपुर में होती है। गाय की तुलना में भैंस अधिक दूध देती है, देती है ना, ये तो क्लियर है। चारा भी ज़्यादा खाती है भैंस, पानी भी ज़्यादा पीती है, उसे पौष्टिक आहार भी ज़्यादा चाहिए, दूध भी गाढ़ा होता है उसका, और डेयरी पर देते हैं तो भी रेट ज़्यादा लगता है। तो हर प्रकार से गायें भैंस का जो मूल्य, क्योंकि इसमें वसा युक्त ज़्यादा होती है, वसा ज़्यादा होती है।
गाय की तुलना में भैंस अधिक दूध देती है। यह दूध वसायुक्त, पौष्टिक और गाढ़ा होता है। विश्व में भारत का भैंस पालन में प्रथम स्थान है। सबसे ज़्यादा भैंसें भारत में है। भारत में दस पॉइंट नवासी करोड़ भैंसें पाली जाती है, जो विश्व की छप्पन पॉइंट सात प्रतिशत है। यानी सौ में से छप्पन प्रतिशत हमारे भारत में है। इसका मतलब ये सबसे ज़्यादा है ही। ठंडक व अधिक जल की आवश्यकता के कारण अधिकांश भैंसें आर्द्र प्रदेशों में पाली जाती है। जैसे सबसे ज़्यादा अपने भैंसें उत्तर प्रदेश में है। उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र प्रमुख भैंस पालक राज्य है। और हमारे राजस्थान में पूछे ना तो सबसे ज़्यादा अलवर और भरतपुर में, अलवर और जयपुर में पाई जाती है। पंजाब, हरियाणा, राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, तमिलनाडु में भी भैंसें पाली जाती है। अब देखो कौन कौन सी प्रजाति की है। मुर्रा, जाफराबादी, भदावरी, सूरती, नीली, मेहसाना, देसी आदि प्रमुख नस्लें हैं। अपने कई भैंसें मुर्रा नस्ल की भी पाई जाती है, ध्यान रखना। कुछ सूरती और भदावरी की पाई जाती है अपने गंगानगर क्षेत्र में, ध्यान रखना। लेकिन मिक्स प्रजातियां अपने इतना क्लियर रूप से एक नहीं है। तो पूछे पेपर में आ जाए भैंस की प्रमुख नस्लों के नाम बताइए, मुर्रा, जाफराबादी, भदावरी, सूरती, नीली, मेहसाना आदि। ठीक है, तो ये क्षेत्र है जहाँ। अब देखो बकरियां, बकरियों को आपको पता है कि गरीब की गायें कहते हैं और चलता फिरता फ्रिज है ये, क्योंकि जहाँ मर्जी आए वहाँ जाके दूध निकाल सकते हो। ऐसे नहीं गाय भैंस की तरह की सुबह शाम ही देना है, जहाँ चलते चलते जब दूध की जरूरत पड़ेगी, चाय बनाने की इच्छा होगी, निकाल लो। सारे तो नहीं बकरी पालते, लेकिन कुछ जो बकरी पालक होते हैं उनकी बात। भारत में बकरी को गरीब की गाय कहा जाता है, कहते हैं ना। बकरियां दूध व मांस के लिए पाली जाती है, मांस भी होता है इनका। और ये बकरी प्रतिदिन एक से तीन लीटर तक दूध दे सकती है। बकरी का रख रखाव एक तो खर्च कम होता है और वंश वृद्धि बहुत शीघ्र होती है, यानी छः महीने में भी क्या ये बच्चे उत्पन्न करती है, ठीक है, यानी प्रसूत होती है। और दूसरा इनके लिए वैसे तो यानी भी खड़ वगैरह, दलिया वगैरह दो और अलग से ज्वार वगैरह दो, इनको चारा दो, कुछ जरूरत नहीं है, बस छोड़ दो इनको खुला और मस्ती से खाते रहेंगे, इसलिए इनका खर्चा नहीं होता कोई भी। इसकी मैंगनी उत्तम प्राकृतिक खाद है, इसकी मैंगनी होती है ना खाद, यानी भारत में तेरह पॉइंट बानवे करोड़ से अधिक बकरियां पाली जाती है, जो विश्व की चौदह पॉइंट पाँच प्रतिशत है। राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और झारखंड प्रमुख बकरी पालन राज्य है। बकरी पालन मांस के उद्देश्य से अधिक किया जाता है। पूरे भारत में सबसे ज़्यादा बकरियां हमारे राजस्थान में है और राजस्थान में सबसे ज़्यादा बाड़मेर में है, ध्यान रखना, बै बाड़मेर बै बकरियां। भेड़ें, भेड़ें शुष्क, अर्ध शुष्क और पहाड़ी भागों में जीविकोपार्जन का प्रमुख साधन है। भेड़ को ऊन व मांस दोनों के लिए पाला जाता है, ऊन व मांस दोनों के लिए। भेड़ से कुछ मात्रा में दूध भी प्राप्त किया जाता है। विश्व में भेड़ पालन में भारत का चीन के बाद द्वितीय स्थान है। यहाँ लगभग छह पॉइंट इक्यावन करोड़ भेड़ें पाली जाती है। भारत की साठ प्रतिशत भेड़ें राजस्थान, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु में पाई जाती है। ठीक है, तो हमारे भारत में सबसे ज़्यादा भेड़ें आंध्र प्रदेश में और हमारे राजस्थान में सबसे ज़्यादा भेड़ें बाड़मेर।
शेष मध्य प्रदेश, कर्नाटक, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश में पाली जाती है। भारतीय भेड़ों की ऊन घटिया किस्म की होने से इन्हें गलीचा ऊन कहा जाता है। अच्छी किस्म की ऊन ईरान, अफगानिस्तान, मध्य एशिया, नेपाल और ऑस्ट्रेलिया से आयात की जाती है, ठीक है, खरीदते हैं। और एक चोकला भेड़ है, मेरिनो भेड़ है, ऑस्ट्रेलिया की, वहाँ उत्तम किस्म की ऊन होती है। हमारे भारत में जो चोकला भेड़ है ना, उसको भारत की, राजस्थान की है वैसे उसको भारत की मेरिनो कहते हैं। अब पढ़ते हैं ऊँट। ऊँट तो जानते हो। अब बहुत सारे विद्यार्थी होंगे जिन्होंने ऊँट देखा ही नहीं होगा, क्योंकि कई ऐसे गाँव हैं जहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, सात है, बाकी ऊँट है ही नहीं है, क्योंकि हमारे पूरे राजस्थान में ऊँटों की कमी आ चुकी है। साढ़े दो से तीन लाख ही ऊँट है, ध्यान रखना। तो ऊँटों में लगातार कमी आ रही है और पिछली गणना हुई है ना 2012 से 2019 में 35 प्रतिशत ऊँट घट गए। इसका मतलब और लगभग गाँव में या तो एक होगा या दो होगा। मेरे हिसाब से आप बारहवीं क्लास के जितने विद्यार्थी हैं उनमें से बहुत सारे विद्यार्थी हैं उन्होंने ऊँट काफ़ी टाइम से देखा ही नहीं होगा। ऐसा तो है नहीं कि रोज़ देखते हो, नहीं देखते, तो काफ़ी संख्या घट रही है, ध्यान रखना। यानी हर गाँव में एक या दो ही मिलेंगे, कहीं तो एक भी नहीं है। तो बहुत सारे विद्यार्थियों ने तो देखा नहीं। ऊँट रेगिस्तान का जहाज कहते हैं, ठीक है, क्योंकि रेगिस्तान में इसके पैर धंसते नहीं है और आराम से चल सकता है और बहुत दिनों तक बिना पानी पिए रह सकता है। ऊँट रेगिस्तान एक अति महत्वपूर्ण और उपयोगी पशु है। गद्दीदार पैर रेत में नहीं धंसने के कारण ऊँट रेगिस्तान में तेज गति से दौड़ सकता है। पेड़ों के पत्ते और झाड़ियां खाकर अपना पेट भर लेता है। मलमूत्र गाढ़ा व चमड़ी मोटी होने के कारण पसीना कम आने से ऊँट को जल की आवश्यकता कम होती है। ऊँट के कुब्बड़ में एकत्रित चर्बी से जल पूर्ति कर लेने से यह सात दिन बिना पानी पिए रह सकता है। पहले पियाना पड़ा है, ऐसे नहीं कि सात दिन थोड़ा सा एक बाल्टी पिला दिया और सात दिन रह जाएगा। खूब जग, और जिस दिन पानी पिएगा वो खूब पिएगा, ध्यान रखना। जिसको ऊँट पालते हैं या जिससे अनुभव है, मेरा तो अनुभव लिया हुआ है, हालांकि हमारे नहीं है, लेकिन फिर भी मैंने कई घरों में इस ऊँट का अनुभव लिया, क्योंकि मैंने पढ़ा उसके बाद में इसका अनुभव लिया भी सिस्टम क्या है। जैसे अगर मान लो <clears throat> आजकल तो रोग प्रतिरोधक क्षमता इतनी नहीं है कि सात दिन, लेकिन पहले होता था। लेकिन जब ऊँट पानी पीने लग जाता है तो बहुत सारा पानी पीता है, ऐसे नहीं एक दो बाल्टी दो बाल्टी, बीस बीस पच्चीस पच्चीस बाल्टी सीधा पानी पी लेता है। फिर उसको वैसे तो पिला आज का आजकल तो सुबह शाम पिलाते ही हैं, अगर नहीं पिलाए ना तो भी चल जाता है ऊँट के लिए। इसलिए गर्म व शुष्क भागों में आसानी से पाला जा सकता है। यह भारी भारी बोझ ढो सकता है और एक दिन में पचास किलोमीटर तक चल सकता है। देखना ये भट्टे वाले ईंट वगैरह ढोते हैं ना, ये ऊँट लेके रखते हैं, तो देखो कितना वजन रखते हैं, कोई और गाड़ी वाले और और काम करते हैं। ऊँट में वर्षों बाद भी मार्ग याद रखने की अद्भुत क्षमता होती है। रेतीले मरुस्थल में परिवहन के साधन के रूप में ऊँट का कोई विकल्प नहीं है, इसलिए ऊँट को रेगिस्तान का जहाज कहते हैं। रेगिस्तान में ऊँट की उपयोगिता के कारण ही सैनिक टुकड़ियां सवारी व बोझा ढोने के लिए ऊँट का प्रयोग करती है।
ऊँट सवारी करने के अतिरिक्त हल जोतने, बोझा ढोने, कुओं से पानी खींचने, गाड़ी खींचने में काम आता है। ऊँट के बालों से रस्सियाँ, कंबल, दरियाँ व चमड़े से काठी और थैले, तेल रखने की कुपियाँ, जूतियाँ बनाई जाती है। इतनी खाल मज़बूत होती ऊँट के बालों से अच्छा इसका दूध पीने के पानी, पीने के काम आता है। भारत में ऊँटों की संख्या लगातार घट रही है। भारत में विश्व के 2.4 प्रतिशत ऊँट पाले जाते हैं। यहाँ कुल चार लाख ऊँटों में से 50 प्रतिशत से अधिक है राजस्थान में। अकेले राजस्थान में और राजस्थान में सबसे ज़्यादा जैसलमेर में। शेष पंजाब, हरियाणा, गुजरात, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश में पाले जाते हैं। भारत में तो एक कुब्बड़ वाला, एक कुब्बड़ वाला ऊँट पाया जाता है और अरब देशों में, यानी खास करके ईरान में दो कुब्बड़ वाला ऊँट पाया जाता है। जैसे देखो, ये मान लो ऊँट है, यहाँ आपने एक कुब्बड़ देखा होगा एक इस तरह का। हमारे भारत में तो एक है, लेकिन ईरान में दो है, अरब देशों में दो, ये कुब्बड़ होता है। अन्य भारत का घोड़े, खच्चर, टट्टू, गधे, सुअर, मुर्गी, याक पालन में भी महत्वपूर्ण स्थान है। अब आता है इनके लिए भारत में पशुधन कमजोरी के स्थिति के कारण, ठीक है, स्थिति के कारण कि कमजोर कैसे है और क्या है, इनके बारे में चर्चा करते हैं। तो देखो, भारत में पशुधन की कमजोर स्थिति के कारण भारत में विश्व के 20 प्रतिशत पशुधन पाले जाते हैं और विश्व में दूध उत्पादन में भारत का प्रथम स्थान है। यहाँ विश्व का 18 प्रतिशत दूध उत्पाद होता है। यहाँ के पशु कम दूध देने वाले व कमजोर होने से प्रति पशु दूध व मांस कम प्राप्त होता है। ठीक है, अपने जैसे कमजोर है ना, वैसे कमजोरी की स्थिति में आगे, क्योंकि अच्छा पौष्टिक चारा वगैरह तकनीक नहीं है हमारे भारतीयों में। यहाँ कमजोर स्थिति के निम्नलिखित कारण है: पौष्टिक आहार व हरे चारे की कमी, अधिक जनसंख्या के भरण पोषण के लिए अन्न उत्पादन मुख्य करे आजकल ज़्यादा, अतः पशुपालन गौण व्यवसाय है। व्यवस्थित और उत्तम चारा गाँव के अभाव में हरा चारा वर्ष भर न मिलने से फसलों के डंठल और भूसा खिलाया जाता है। उचित पौष्टिक व भरपेट चारे के अभाव में पशु कमजोर होने से दूध और मांस कम प्राप्त होता है। अच्छी पशु नस्लों का अभाव है हमारे <clears throat> यहाँ कम दूध देने वाले पशुओं की संख्या अधिक है, इसलिए भारत सरकार पशु नस्ल सुधार हेतु कृत्रिम गर्भाधान केंद्रों और पशु चिकित्सालयों का विस्तार धीरे धीरे ग्रामीण क्षेत्रों में कर रही है। ग्रामीण क्षेत्रों में केंद्रों की कमी, पूर्ण सुविधा का अभाव और ग्रामीण ग्रामीण कृषक पशु पालकों की उदासीनता से पूर्ण सफलता नहीं मिली। पशुओं की बीमारी, एक तो बीमारियां बहुत होती है आजकल। सभी पशुओं को एक साथ चराने, एक ही बाड़े में बांधने, सड़ी गली चीजें खिलाने, गंदा जल पिलाने से अनेक पशु संपर्क जन्य रोगों से ग्रस्त हो जाते हैं। देखा ना, अपने घर पे कोई वस्तु लेके आते हैं, जितनी खा लेते हैं खा लेते हैं, बाकी सारी पशुओं को, और खराब होती है उसी को ही पशुओं को। क्यों?
वो भी तो जीव है, अपने नहीं खा सकते। कई बार तो सेब लाते हैं, आधा खराब होता है आधा सीधा पशुओं को। अरे वो भी तो अपनी तरह ही जीव है, बस वो बोलते नहीं है और उनकी प्रतिक्रिया अलग है, हमारी अलग प्रतिक्रिया है, तो इससे बीमार तो होंगे। वर्ष वर्षा काल में खुरपका मुंह पका हो जाता है, जहरवाद, जहरी बुखार, गलघोटू आदि कई रोग हो जाते हैं। दूसरा, पशुपालकों की अज्ञानता व लापरवाही भी होती है। परंपरागत पशुपालन से पशुओं को एक ही बाड़े में बांधना, एक साथ चराना, पौष्टिक व पूर्ण आहार नहीं देना, मक्खी मच्छरों से और सर्दी गर्मी से बचाव नहीं कर पाना, <clears throat> स्वच्छ जल के अभाव में कमजोर होने से कम दूध देते हैं। दुधारू पशुओं को भी हरे चारे के अभाव में पशुओं के डंठल, फसलों के डंठल, भूसा खिलाने से दूध उत्पादन कम होता है। भारत में कई दुग्धशालाओं में वैज्ञानिक विधि से पशुपालन किया जाने लगा है, जिससे पशु स्वस्थ हष्ट पुष्ट होने से दूध व मांस दोनों अधिक देने लगे। अब कल के वीडियो में पढ़ेंगे भारत में पशु संसाधन विकास के उपाय।